नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Kark Rashi गुरु चेंज। एक पांच दो हजार चौबीस से गुरु राशि परिवर्तन करने वाले हैं, चेंज करने वाले हैं। और गुरु का जो ये राशि परिभ्रमण है वो सभी राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ और बहुत ही असरदार साबित होता है। तो यहाँ गुरु को पहले प्राधान्य दिया जाएगा क्योंकि ब्रह्मांड के सबसे शुभ ग्रह है और उनका जो राशि परिवर्तन है वो यहाँ बहुत सारे आपके लिए लाभ और बहुत सारे आपके लिए अच्छे जीवन में प्रसंग लेके आने वाला है। देखिए, ये जो गुरु का राशि परिवर्तन है वो Kark Rashi वालों के लिए एक पांच दो हजार चौबीस को दोपहर को एक बजकर पांच मिनट से लेकर चौदह पांच दो हजार पच्चीस रात में दस बजकर बीस मिनट तक परिभ्रमण रहने वाला है। करीबन साल भर का समय है। यहां जो अभी गोचर में गुरु चल रहे हैं वो आपके टेंथ हाउस में चल रहे हैं और एक पांच चौबीस के बाद वो यहां आपके इलेवेंथ हाउस में आ जाएंगे। मंगल के घर की राशि को छोड़ के शुक्र के घर की राशि में आपके ग्यारहवें स्थान में इलेवेंथ हाउस में परिभ्रमण करने वाले हैं। देखिए, ये गुरु आपके लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंस है, क्योंकि आपकी कुंडली में जो भाग्य का स्वामी है वो गुरु महाराज है। मीन राशि भाग्य होती है Kark Rashi वालों के लिए, और भाग्य का स्वामी जब भी लाभ स्थान में जाके बैठता है, ये इलेवेंथ हाउस है, ये जितने भी हाउस है सभी हाउस के अंदर सबसे ज्यादा गुरु जो फल देते हैं वो यहां देते हैं, पॉजिटिव फल। ग्यारहवें स्थान गुरु का अति प्रिय हाउस है। सेकंड, पंचम, सप्तम और इलेवेंथ भाग्य स्थान में भी है, लेकिन यहां उससे ज्यादा इलेवेंथ हाउस में। तो यहां ग्यारहवें स्थान में लाभ ही देखा जाता है। ये ही एक हाउस है जिससे बहुत सारे कम माइनस पॉइंट, मतलब बहुत सारे अच्छे पॉइंट देखे जाते हैं और माइनस पॉइंट बहुत ही कम निकल के आते हैं। तो यहां लाभ, बहुत सारे लाभ, बहुत सारे गेन, प्रॉफिट, ये सब चीजें यहां होने वाली है। यहां जो गुरु बैठे थे यहां, लेकिन साथ में राहु के बैठने से गुरु का यहां इतना फल नहीं मिला। मामूली ये तीन महीना दो महीना राहु जब यहां आ गए, अभी जो चल रहे हैं, उसके बाद गुरु ने बाजी संभाली है, वो भी रिट्रोगेट थे, फिर मार्गी हुए, करीबन एक दो महीना उनको मिला हुआ है। लेकिन जो भी कुछ सेटिंग हुआ है कामकाज अभी आपका या घर, मकान, गाड़ी जो अपने लेके रखा है अभी ये टाइम के अंदर, और अभी बिजनेस अभी आपका ग्रो अभी होगा, अभी शुरुआत हुई है आपकी या जॉब की या बिजनेस की, लेकिन कुछ सेटलमेंट अभी नहीं हो रहा है, सेटिंग नहीं हो रहा है। तो यहाँ अभी यहाँ जैसे गुरु आएंगे तो ये जो सेटिंग हुआ है उसका अभी आपको आउटपुट आना शुरू होगा। गुरु यहाँ इलेवेंथ हाउस में सबसे अति प्रिय आपको लाभ देने वाले हैं। इलेवेंथ हाउस लाभ का है और जहां जहां गुरु की नजर गिर रही है उसके ऊपर भी थोड़ा विचार करेंगे। देखिए यहां मैंने जैसे बताया, सबसे पहले इलेवेंथ हाउस ही लाभ का होता है, गेन। अभी जो काम आपने किया हुआ है ये दो महीने के अंदर या साल भर के अंदर जो भी आपने खेती करके रखी हुई है, लेकिन राहु ने बाजी बिगाड़ के रखी थी, साथ में कुछ न कुछ पंचर टायर में करके रखा था, जो आप जैसे तैसे गाड़ी को आगे लेके जा रहे थे, थोड़ा आगे लेके गए फिर से वहां पंचर कर दिया, फिर थोड़ा आगे लेके गए, जो अपना डेस्टिनेशन है वहां तक पहुंचने में आपको बहुत जद्दोजहद करनी पड़ी। लेकिन फिर भी कुछ न कुछ तो सेटिंग हुआ है, काम से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, घर से, मकान से थोड़ी बहुत क्वेरीज भी आई है, प्रॉब्लम समस्या भी आई हुई है, लेकिन यहाँ वो समस्या अभी निकलती हुई नजर आएगी और आपके अच्छे दिन यहाँ प्रॉफिट वाले, लाभ वाले यहाँ आपको दिखने शुरू होंगे। यहाँ लाभ अवश्य आपको मिलने वाले हैं और बहुत ही ज्यादा क्वांटिटी में लाभ आपको मिल सकता है। क्यों कि मैंने जैसे बताया, गुरु इलेवेंथ हाउस में दिल खोल के फल देते हैं, जितना भी आपको चाहिए सब लेके जाओ, मैं देने के लिए बैठा हुआ हूं। और शुक्र के घर की राशि में बैठे हैं, हालांकि वो अपने शत्रु की राशि में गिने जाते हैं, लेकिन वो आखिर शुक्र भी, वो भी गुरु है, दानवों के गुरु है शुक्राचार्य, इसलिए यहां इतना खराब फल वो नहीं देने वाले हैं, क्योंकि शुक्र की गरिमा को भी ध्यान में रखना पड़ता है। तो यहां आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने शुरू हो गए, लाभ मिलने शुरू हो गए, दोस्तों से, ग्रुप सर्कल से यहां लाभ मिलेंगे। आपके जो मित्र हैं, आपके जो ग्रुप सर्कल, आप लंबे टाइम से उनसे काम कर रहे हो, तो वहां से अभी आपको अच्छा एक आउटपुट आएगा। बड़े भाई से, बड़े बहनों से कोई बड़ा धन लाभ आपको हो सकता है। उनसे कोई रिश्ते में मन मुटाव है तो वो यहाँ सुधर सकते हैं बड़े भाई बहनों से।
आपके ग्रुप सर्कल में कोई बड़े व्यक्ति आपको कोई अच्छा हिसाब किताब अभी दे सकते हैं, मतलब अच्छा आपको धन लाभ उनकी तरफ से मिल सकता है। जो ग्रुप सर्कल में बड़े व्यक्ति है, बड़े मतलब एल्डर है, सीनियर है, उनका थोड़ा खास आपको ध्यान रखना पड़ेगा। उनसे आपको मतलब ग्रुप सर्कल मतलब आप दोस्त बोल सकते हो या आप एक अच्छे सलाहकार बोल सकते हो या मेंटर बोल सकते हो, वो आपको यहाँ सपोर्ट कर सकते हैं अच्छी तरह से। तो ये एक पॉइंट बनता है। कुटुंब फैमिली यहाँ आपको सपोर्ट कर सकती है, दोस्त यार सपोर्ट कर सकते हैं, उनसे लाभ हो सकता है। बड़े भाई, बड़े बहन, जीजा जी, बड़े जीजा जी से आपको फायदा हो सकता है, बड़ी बहनों से फायदा हो सकता है। यहाँ ऐसे ग्रह गोचर निर्देश कर रहे हैं। ये बात हो गई इलेवेंथ हाउस की। अभी गुरु की जहां जहां दृष्टि है वहां की बात करेंगे। गुरु की तीन दृष्टि उसके विपरीत दी गई है, एक पंचम, सप्तम और नवम। देखिए यहाँ पंचम नजर से यहाँ खुद गुरु थर्ड हाउस को देखेंगे। पहली नजर जो है उनकी, तो यहाँ कोई बड़ा साहस अभी आप करने वाले हो। ये स्थान होता है पराक्रम का, वेंचर का, साहस का। कोई बड़ी सिद्धि अभी आपको मिलने वाली है, हासिल होने वाली है। कोई ऐसा आप डेयरिंग करो जीवन में जो आपने आज तक नहीं किया है, वो करने के लिए अभी आप बेताब हो जाओगे, बहुत ही उत्सुक हो जाओगे। छोटे भाई बहनों से आपके रिश्ते सुधरेंगे, पड़ोसियों से आपके रिश्ते सुधरेंगे। आप कोई डेयरिंग करोगे अच्छे कामकाज के लिए, आप साहस करने वाले हो, वेंचर करने वाले हो, और कोई बड़ा पराक्रम से आपके पास कोई बड़े धन लाभ के भी यहाँ निर्देश ग्रह कर रहे हैं। कोई बड़े धन लाभ अभी आपकी झोली में आ सकते हैं। तो ये हो गई एक नजर, पंचम नजर। अभी गुरु की जो नजर है वो है सप्तम नजर पंचम हाउस के ऊपर। देखिए, विद्या, अभ्यास, प्रेम प्रसंग, संतान, गुप्त धन, ये सब यहां से देखा जाता है। सैर सट्टा, लॉटरी, जुआ। तो यहां गुरु अपने मित्र की राशि को, मंगल की राशि को देखेंगे तो ये यहां बड़े धन लाभ के विपरीत अभी आपकी विद्या अभ्यास में बहुत बड़े चेंजेस आने शुरू होंगे। पहले जो मन आपका विद्या से भटक गया था, स्टडीज में आपको कहीं ना कहीं जो कुछ अड़चने आ रही थी, प्रॉब्लम्स आ रहे थे, क्वेरीज हो रही थी, वो सभी यहाँ सॉल्व होती हुई नजर आएंगी। आपकी Kark Rashi है और आपके संतानों की शादी बाकी है, तो यहाँ संतानों की शादी हो सकती है, चाहे वो बेटी है चाहे बेटा है। तो संतान रिलेटेड अभी आपको एक अच्छे शुभ समाचार मिल सकते हैं, उनके अच्छे कुछ रिजल्ट पास होके आ सकते हैं, कोई अच्छी एग्जाम वो क्रैक कर सकते हैं या खुद आप क्रैक कर सकते हो। आप Kark Rashi वाले हो तो आपको रिजल्ट बहुत बढ़िया यहाँ स्टडीज के अंदर मिलने वाले हैं। प्रेम प्रसंग के अंदर आपको कुछ क्वेरीज हैं तो यहाँ अभी वो क्वेरीज आपकी सॉल्व होती हुई नजर आएगी। एक्चुअल पिक्चर आपको नजर आएगा कि इसमें सही में सामने वाला आपके लिए क्या सोच रहा है, क्या नहीं सोच रहा है, क्या आपको और उनको एक दूसरे के लिए सही में फीलिंग्स है, ये सब चीजें भी यहाँ आपको देखने को मिल सकती है। गुरु यहाँ दूध का दूध पानी का पानी करके आपको पूरा हिसाब किताब क्लियर करके दिखा सकता है। सैर सट्टा लॉटरी से जुड़े हुए लोग के लिए बहुत शुभ समाचार है। अभी गुरु खुद आपके पंचम स्थान को देख रहा है, कोई बड़ा आपके शेयर के भाव आपको मिल सकते हैं, कोई सट्टा आपको आप खेल सकते हो, उसमें आपको हासिल मिल सकती है। गुरु जब देखता है तो उसमें जान डाल देता है। तो यहाँ आपके लिए कोई अच्छे न्यूज ये पूरे साल भर के अंदर सैर सट्टे से, जुए से, वायदे से, लॉटरी से मिलने सकते, मतलब मिल सकते हैं, उस दिशा में आप सोच सकते हो। तो यहाँ बात हो गई पंचम स्थान के बारे में। अभी गुरु की जो लास्ट नजर है, नवम नजर, वो गिर रही है आपके सप्तम स्थान के ऊपर। बहुत ही बढ़िया नजर है। सप्तम स्थान होता है अपने लाइफ पार्टनर का, बिजनेस पार्टनर का, शादी ब्याह से लगती चीजों में जो क्वेरीज आपको लंबे टाइम से सता रही है, यहाँ वो क्लियर होती हुई नजर आएगी। अभी आपकी शादी की बातें चलने लगेगी, एंगेजमेंट हो सकती है या पूरी मतलब मैरिज ही हो सकती है, सहनाई बज सकती है आपके घर पे। अभी तैयारी कर लीजिए, बैंड बाजे बारात बुक करा लीजिए अभी से, क्योंकि गुरु आने के बाद आपके ये जो प्रॉब्लम है शादी से लगती चीजों में, वो यहाँ सॉल्व होते हुए नजर आएंगे। जिनकी Kark Rashi है उनके लिए बात कर रहे हैं। जाहिर में कोई आपको अच्छा आपका काम बन सकता है। जो रिटेल से जुड़े हुए लोग हैं, जो डेली इनकम से जुड़े हुए लोग हैं Kark Rashi वाले, उनके लिए बहुत अच्छे समाचार है। उनको यहाँ फिर से अपने डेली इनकम के जो सोर्सेस है वो यहाँ शुरू हो जाएंगे। जाहिर में कोई आपका बड़ा नाम हो सकता है, कोई आप अच्छी तरह से चमक सकते हो, मतलब आपकी कोई ऐसी काम होगा, आपका कोई ऐसा नाम होगा जिसके हिसाब से आपको लोग जानने लगेंगे कि ये व्यक्ति वो है जिन्होंने ये अच्छा काम किया है, या टीवी पे आए या कोई भी मीडिया मास के अंदर आप चमक सकते हो। ऐसे यहाँ ग्रह गोचर निर्देश कर रहे हैं। ओवरऑल देखने जाएंगे तो ये जो पूरा परिभ्रमण है Kark Rashi वालों के लिए बहुत बहुत लाभकारी साबित होने वाला है। जैसे मैंने बताया, सभी मतलब सभी स्थानों से भी ज्यादा गुरु यहाँ इलेवेंथ हाउस में दिल खोल के फल देते हैं, बहुत बढ़िया फल देते हैं। तो आप भी तैयार हो जाए गुरु का ये फल लेने के लिए, ये मीठा स्वाद चखने के लिए। आपके लिए गुरु महाराज एक पांच से आगमन कर रहा है। अच्छे रहिए, बढ़िया रहिए, खूब आगे बढ़े।